आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
केंद्रीय कारागार में कोरोना संक्रमण से बचने के विशेष इंतजाम किए गए हैं। परिजनों द्वारा भेजे जा रहे सामान को सैनिटाइज कर अंदर रख लिया जाता है। इसके 48 घंटों के बाद सामान बैरक में बंदी के पास भेजा जा रहा है। जेल के अंदर किसी भी बाहरी व्यक्ति को अंदर जाने की अनुमति नहीं दी जा रही है। केंद्रीय कारागार में कोरोना संक्रमण से बचने के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं। किसी भी बाहरी व्यक्ति को जेल के अंदर जाने की अनुमति नहीं दी जा रही है। परिजनों द्वारा भेजे जा रहे सामान को सैनिटाइज कर अंदर रख लिया जाता है। उसके 48 घंटों के बाद सामान बैरक में बंदी के पास भेजा जा रहा है।
कोरोना संक्रमण की विश्वव्यापी समस्या को दृष्टिगत रखते हुए सबसे पहले हम लोगों ने ये व्यवस्था यहाँ पर सुनिश्चित की कि कोई भी बाहरी व्यक्ति या कोई भी जो बंदी के परिजन हैं, जो यहाँ पर आते हैं, उनको इस प्रशासनिक भवन से अंदर जाने की यह यह सुनिश्चित किया गया कि वो अंदर न जाने पावें। और जितने भी व्यक्ति कारागार के अंदर किसी शासकीय अथवा अशासकीय कार्य से कारागार के अंदर आवें, प्रशासनिक भवन में घुसते समय मतलब मुख्य द्वार पर घुसते समय यह सुनिश्चित किया गया कि कोई भी व्यक्ति जो कि मास्क पहन करके नहीं आता है, उसको कारागार के अंदर प्रवेश वर्जित कर दिया गया। मास्क पहनने के पश्चात मुख्य द्वार पर ही यह सुनिश्चित किया गया कि उस व्यक्ति का ऑक्सीमीटर के माध्यम से उसका टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर लिया जाए, साथ ही गेट पर ही उसको सैनिटाइज करा करके तब अंदर जाने की अनुमति दिया जाए।
केंद्रीय कारागार में नो टच व्यवस्था के तहत कार्य किया जा रहा है। जेल में बंद कैदियों की मुलाकात काफी अरसे से बंद चल रही है। सामान को भी बेहद ही सावधानी के साथ अंदर भेजा जा रहा है। कैदियों का सामान परिजनों के हाथ से ही जेल के अंदर मुलाकात कक्ष में सुरक्षित रखवा दिया जाता है। जेल का कोई भी स्टाफ सामान को हाथ नहीं लगाएगा। 24 घंटे बीतने के बाद सामान बैरक में कैदी के पास पहुँचा दिया जाता है। हर बंदी को जेल में बने हुए मास्क और सैनिटाइजर उपलब्ध कराए गए हैं। इसके साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन कराया जा रहा है।
चूँकि कोरोना एक कोरोना काल काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, विगत माह मार्च से इतने महीने तक बंदियों को उनके दैनिक उपयोग की सामग्रियाँ जो कि पहले मुलाकात के दौरान बंदी के परिजन को देते थे, उसकी भी उपलब्धता नहीं हो पा रही थी। तो शासन स्तर पर, हमारे कारागार मुख्यालय स्तर पर यह निर्णय लिया गया कि उनको परिजनों को मुलाकात की अनुमति तो नहीं है, लेकिन यदि परिजन उनके ऐसी अनमन्य सामग्रियाँ जो कि उनको दे सकते हैं, ऐसी अनमन्य सामग्रियों को देने की व्यवस्था सुनिश्चित किए जाने के निर्देश दिए गए, जिसके अनुक्रम में हम लोगों ने ये सुनिश्चित किया कि कोई भी व्यक्ति मुलाकाती या परिजन अगर कारागार के अंदर प्रवेश करता है तो जो प्रोटोकॉल है उसका पूर्ण पालन करे, उसको सैनिटाइज करके अंदर आने दिया जाए और जो भी सामग्रियाँ बैग में लेकर के आते हैं उस बैग की तलाशी दोनों गेट, प्रथम और द्वितीय गेट के बीच में ही ये सुनिश्चित किया गया और यह भी सुनिश्चित किया गया कि उस बैग को कोई भी व्यक्ति, हमारा कोई भी जेल कर्मी या जेल अधिकारी उसको टच नहीं करेगा।
जेल के अंदर स्टाफ का ही आना जाना बना हुआ है। गेट पर थर्मल स्क्रीनिंग और सैनिटाइज होने के बाद ही बंदी रक्षक और स्टाफ के लोग अंदर प्रवेश कर रहे हैं। रक्षकों को छोड़कर कोई भी स्टाफ का कर्मचारी सर्किल के अंदर नहीं जाएगा। इसकी हिदायत वरिष्ठ जेल अधीक्षक पीके सिंह ने कर्मचारियों को दी है। पिछले दिनों डीजी जेल के निरीक्षण के दूसरे दिन जेल में कई लोग कोरोना संक्रमित पाए गए थे, कोरोना संक्रमित हो गए थे। इसको लेकर काफी सतर्कता बरती जा रही है। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।